हरर की दाल बनी है तो बिलकुल हाथ से खा रहे हैं हरर मादे अर्र हालातों में कुछ न कुछ बात होगी जो अकेले चलने पे मुझबुर हुए हैं कुछ करने की बात होगी और वो ही कितावे बनती है तो दोस्तों जैसे कि मैं first class उठ चुका हूँ और अभी जैसे कि फ्रेस हो गया हूँ और आज जैसे कि हमारी यात्र का है इने में थीमारी lleol 30 से lluwelle और आज जैसे कि हम रुठव्याग से ठेसे यात्रम्र been अगे चलएगे तो दोस्तों अभी फटाफट से radio हो जाते हैं αυτό नमस्ते रमरम्या ह ही इब हमारी आपका फट से मेरे छोटे से यूरूप चैल मैं तो अभी दोस्तों जासी कि मैं फस्सक्रास रेडियो हो चुक हूँ और बस अभी जासी कि यहां पे जूस वगरा नमकिन वगरा और चले वगरा थे तो थोड़ा सा वो खाया और भाहर चलके breakfast वगरा करेंगे और उसके वाद यात्र में चलेंगे तो दोस्तों बस अब यात्र के लिए निकलते हैं तो बोलिए एक बाद मेरे साथ हर हर महादे दोस्तों अभी जैसे की आपना जो आज का वीडियो है वो प्लूट करना था तो भाई जी के पास आगा है कि यहां पर वाइफाय बगर रहा है तो भाई जी दोस्तों अभी फटर दोसक्त कर लेते है तो तक यहां पे अपना वीडियो अप्लॉट होते रहे ख़ोम ने रहे अभी जैसे की भैंकर हो रही है, सामको तो जैसे की मौसम बिल्कुल बढ़िया हो जाता है, अराम से मतलब फर्स्क लास मुपादर अपकर करना लग जाता है, तो मिलते हैं थोड़ी देर में अभी जैसे की मैं पैदल चल रहा था, और जैसे की भाई मिल गए मुझे रास्ते में, तो भाई सबसे पहले एक बार बोली है, हर हर मादे, जैसी की जैसे की मेरा नाम भी अंकित धूलिया है, पर ना धूलिया हूं, ठीक है, और जैसे की भाई रास्ते में मिले, और भाई ने अपनी यात्र के बारे में बताया, तो कैसा रखता है अभी है, जब कोई मतलब ऐसा बंदा निकलता है, मतलब आपको कैसा फिल हुआ मतलब देखिए, अगर दोड़ती भाती जिंदेगी जो अभी हमारी है, उसमें अगर कोई बंदा पैदल चल ला है सड़क पर और अकले चल और उन में, उन हालातों में कुछ ना कुछ बात होगी जो अकले चलने पर मुझबूर हुए हैं, और इस दोड़ती भागती जुनिया में, आधनिक यूप में, जहां सब एक चीज को पाने के लिए इतने दोड़ते हैं, भाग रहे हैं, उन सब से हट कर अकले चलने हैं, त कुछ करने की बात होगी, और वो ही किताबे बनती हैं, वो ही शायरियां बनती हैं, और वो ही नए आयाम इस्तावित करते हैं, तो ऐसे लोग उसे जुरूर मेंगी, जो काफी अच्छा रहा आप से बात करके, और जैसे कि महादेवी के उपर आपके तरिवार के उपर और आ ऐसी टर्नल मतलब बद्रिनात में भी बन रहे हैं, और बद्रिनात में ऐसे टर्नल बनने के बाद क्या हाल हो गए, आप लोगों को बता है, तो ऐसे ही कई टर्नल मतलब इधर भी बन रहे हैं, तो आप लोगों की क्या कहना है, कि ऐसे टर्नल बनने चाहिए या नहीं बनने चाहिए कमेंट जरूर बताईएगा और उत्राखन के विकास के लिए उत्राखन के भाविष्ण के लिए यह सही है यह नहीं है वो भी बताईएगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा कि तिलवारा रास्त सरफ एक किलोमेटर रहिए और जैसे कि कोड़वार से भीयन लोग यहां और वग आप लिएर्भ लोगह लें इसे में ईसे की आर लोगह में कुछ के मिन के लिएवगर को है और कहाँ से हो बहुत रहे हो gotta आंपने लागर करें मुझे वक्ते हर में एक पम्हसां अच्छिंग है वाशन तुलाई शलो basta पर जैसे की पैदर ले आतर रहा हैं तो शिद्दत से कन्नी है और जो भी तुना पैदर लागा जो पूरी तर्ली सब आधार, हरमादे, हरमादे दोस्तों talkा चैसे की कॉड़दवार से भीय लोग मिले थे और रास्ते में उनसे मिले काफी अच्छ लगा उन्होंने कूड़दवार का पानी भी प्लाया ऑ और जासे की भीय लोग ने नमकीन बिसकेट और मिले चमु दीया है जहां हमें जाना था वहां बस एक किलोमेटर ही रह गया है पहुचके मापको गाउं भी दिखाता हूं और उसके बाद जैसे की रेस्ट करें हैं आज जैसी हम ज्यादा दोनी चले पर आट-नो किलोमेटर तो चले ही हैं और जैसे की दूप जो है यार एक तो दूप अब जैसे कि हम अगस्तमुनी की साइड जाते रहेंगे जैसे जैसे केज़ार नाज जी की तरफ जाते रहेंगे तो वैसी ठंडा-ठंडा मौसम होते रहेगा और जैसे की दूप है पट थोड़ी हलके लिगी ठंडी हवा चल गई है जैसे की अभी मैं तिलवार में पहुच चुका हूं और जैसे की यहां पे पेट्रू हम था उससे आगे हम निकल चुके हैं और सुबह जैसे की हम नौ बजे के असपास निकले थे और कम से की हम अभी तक हम आट-9 Ellis चल चुटे हैं और तिलवारा मार्केट से जैसे की बता है कि किलोमेटर के आगे हमारी रहने की वेवस्त है तो सिदा आप महाँ चलते हैं तो तो श्यकि तुमधे पढ़े हैं तो खाना वगारा यही पे तो भी टाफर्च चलते हैं और खाना किस्क्jectि होआपको दिखाएंगे तो दोस्तों फटाफड से खाना खालेते हैं औरयों कि भूब धूबेहा लग लागर हो मुझा आदया है तो दोस्तों अभी जासी की अपना ख़ना आ चुका है आप वट से खाएंगे और जैसे की ह्रड की जाल बनी है है काफी दिनों से जैसे की कि मिक्स दाल ख़रते तो आज रड की दाल मिल गई तो मजा ही आ जाएगा और खना स्टार्ट करते हैं तो आज जैसके ह्रण की डाल बनियाया तो बिलकुल हाथ से खा रहे हैं और और हाथ से खाने का कुहीं मचा ही अलग और काफ़ी दिन से कर रहा था जैसे very डाल खानेका मन मिलेगा तो थोड़ा वात खुमने जाएंगे और जैसे कि कुछ आसपास कुछ पढ़िया जगा होगी तो आपको दिखाएंगे और जैसे कि केदारनाथ यात्रा जो मेरी शुरू हुई थी वो 27 मार्च को स्टार्ट हुई थी और आज जैसे कि हमें 15 दिन हो चुकी हैं पूरे यही यातरा मैंने कोड़वारसादबली मंदिर से स्टार्ट कर थी और बिलकुल पैदल यातरा है, जो कि मैं बिलकुल सितत से कर रहा हूँ जितने भी मन Demandira हैं वह जारा हूँ, वहां के बारे पे पता करने की कुशुश कर रहा हूँ कि उस मंदिर के पीछ यह क्या कहानी और मन्तलब हमचलाइ से भी लोग से मिल रहा हूँ जो हो मिरेशा उन्से मिल रहा हूँ काफी लोग वीडियो दो गátारहे हैं मेरी कहतरनात्य जातरा करने का मैंन हो था कि में अपनीनल्यान पूरी मचला की आपने पाईल हो यूट्यूप के जरिए दिखाऊं लोगों को और जितने भी मतलब रास्ते में पुरानिक मंजिर होते हैं वो भी लोगों को दिखाऊं और जितने भी रास्ते में लोग मिल रहे हैं वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊं और कैसे कैसे हम जा रहे हैं कैसी कैसी मतलब हमें मुश्किले हो रही हैं चलने में पर जैसे कि मेरे पैर में मतलब बहुत ही मोटे मोट अच्छा लोग है तो यह सब मैं ने दिखाया तो बस आप लोगो साथ और प्याची है आँ में तो दोस्तों अभी जैसे कि मैं उठा और उठने के वाद ताइंब बहुत ज्यादा हुचक था इसलिया मैं गूमने नहीं जा पाया क्या ठकान बहुत ज़्यादा लग चुए थी इसलिया अच्छे से और अभी जैसे की ऊटके फिर खाने का टाइम भी हो गया था तो सुफ़े वगेरा मिलते हैं तो वो भी दिखाता तो आज नहीं दिखा पाया पर अगर कोई भी तिलवाडा का वीडियो देख रहा हो तो इस मेरी जो पैदल यात्रा है जो की कोड़ दुवाड से और केदर ना तक बिल्कुल पैदल यात्रा है इस पर मेरा जरूर साथ दीजे तो बस इतना ही कहना जाता हूँ आप लोग अगर वीडियो देख रहा हो तो एक दूसरे से वीडियो शेर कीजेगा और बताइएगा कि उत्राखंड का एक बच्चा कोड़ दुवार का एक बच्चा पैदल यात्रा कर रहा है कि दर नात के लिए और बस इतना ही कि अपना प्यार बना के रहे और आशिरवाद दीजिए तो दोस्तों अगर आप लोग ये वीडियो पसना आया तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और बैले कि बड़तन दोड़ना ना भूले ताकि जितनी ही मच्छी वीडियो दो व्लॉग लेकाता हूँ उसक